A very good morning to all of you. So हम लेकर आए हैं आज का Editorial Analysis 18th of January का एंड चलिए शुरू करते हैं। The illogical reaction of idea of South Asia. So basically अगर हम देखें तो जो साउथ एशियन रीजन है, अगर हम बाकी वर्ल्ड देखें कि जैसे वहाँ पे नाटो है और भी कई तरह के ऐसे ग्रुप्स हैं, आर सी ई पी है, टी टी आई पी हैं, तो ये जो ग्रुप्स हैं ये बेसिकली चलो अभी चाहे कुछ फॉर्मल है, कुछ इनफॉर्मल है, कुछ टॉक्स में है, तो ये सारे जो ग्रुप्स हैं ये देखते हैं कि वर्ल्ड के अलग-अलग रीजन्स को कवर करते हैं, अलग-अलग रीजन्स में एक यूनिटी दिखाते हैं। लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक South Asia ही एक ऐसा रीजन है जिसमें जो कंट्रीज़ हैं उनकी आपस में कोई एक ऐसा कोई रीजनल ग्रुप नहीं बन पाता। और जैसे कि अगर हम कहें कि सार्क ग्रुप भी है, लेकिन उसके भी हमने, हमें पता है कि मीटिंग्स जो हैं बहुत टाइम से पेंडिंग है। तो सिर्फ और सिर्फ एक साउथ एशियन रीजन ही ऐसा है कि जहाँ पे ये ऐसे कोलैबोरेशन नहीं हो पाता। ऑब्वियसली बहुत सारे रीजंस हैं इसके, पाकिस्तान का रोल है, अफगानिस्तान का टेररिज्म का रोल है, तो लेकिन अभी, अ, ऐसा टाइम आ गया है कि वर्ल्ड में अलग-अलग तरह के इश्यूज हैं, अलग-अलग तरह के प्रॉब्लम्स हैं। तो अब South Asia को, ठीक है, एक कॉमन होके, एक एज अ रीजन होके उनको अपना एक रीजनल, अ, कोई ना कोई ग्रुप बना के उसके ऊपर जो काम है वो करना चाहिए, ठीक है, ऐसा इस एडिटोरियल में बताया गया है। तो एक रीसेंट वर्ल्ड बैंक का रिपोर्ट आया है एयर पोल्यूशन के ऊपर, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि South Asia, uh, that 2 million people die prematurely in South Asia each year as particulate matter concentration put 9 South Asian cities among the world's top 10 worst affected by air pollution। ठीक है, तो ये साउथ एशियन सिटीज जो हैं ये टॉप 10 उसमें आती हैं एयर पोल्यूशन में। तो साउथ एशियन रीजन में एयर पोल्यूशन एक बड़ा रीजन है। ठीक है, अब इसका जो सोल्यूशन है, ठीक है, अगर हम कहें कि एयर पोल्यूशन तो है, तो इसका सोल्यूशन क्या है? तो इसका जो सोल्यूशन है, इसका सोल्यूशन जो है वो किसी एक कंट्री अप्रोच से नहीं आ सकता कि अगर सिर्फ इंडिया अकेला लगा रहे तो उससे हमें ये सोल्यूशन नहीं मिल सकता, क्योंकि हमें पता है कि जो साउथ एशियन रीजन है उसमें 6 एयर शेड्स हैं, तो हमें ये ऐसे सोल्यूशन नहीं मिल पाएगा। हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें क्लब होके कॉमन साउथ एशियन जो एक ग्रुप बना के उसके ऊपर काम करनी पड़ेगी। The report ends by asking India, Pakistan, Bangladesh and all other South Asian countries to begin talks between scientists, officials and eventually ministers and, and leaders to create a mechanism for the cooperative management of 6 airsheds, क्योंकि ये पूरा का पूरा एक रीजन है और जो एयर पोल्यूशन है वो ऑब्वियसली एक कोई ऐसा रीजनल फिनोमिना, एक कंट्री बेसिस फिनोमिना नहीं है, वो एक पूरे रीजन को इफेक्ट कर रहा है। तो सारे रीजनल जो हैं और जो भी इसमें स्टेक होल्डर्स हैं उनको मिलके बैठ के इसके ऊपर बात करके कोई ना कोई जो प्रोग्राम है वो, कोई ना कोई जो सेटअप या सोल्यूशन है वो लेके आना पड़ेगा। That such a conversation does not exist or even being contemplated is one more example of rejection of the idea of South Asia That continues to bedevil a region refusing to see itself as a one geographical unit. कि ये अपने आप को एक, इसमें भी कोई टॉक्स नहीं कर रहे, ये अपने आप को एक कॉमन यूनिट ही नहीं देख पा रहे। और ये कह रहे हैं कि ये जो सार्क नेशंस हैं, ठीक है, अभी, अ, सी ओ पी ट्वेंटी सेवन हुआ जिसमें शर्म अल शेख लिया गया, तो वो पाकिस्तान के चेयरमैनशिप में लिया और उस टाइम पे South Asia की सारी कंट्रीज ने इसको सपोर्ट किया। तो ये एक बहुत हैरानी की बात है कि जब कोई वर्ल्ड रीजनल फॉरम होता है उसमें तो आप इकट्ठे हो जाते हो वर्ल्ड फॉरम में, ग्लोबल में, लेकिन आप एक रीजनल फॉरम नहीं बना पा रहे, तो ये एक बहुत इलॉजिकल सी बात है। ओके, तो बात सिर्फ और सिर्फ क्लाइमेट इशू ही नहीं है, बाकी और भी कई सारे इश्यूज हैं जो कि अभी South Asia को एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे आने के लिए उनको आना ही पड़ेगा। जैसे क्लाइमेट क्राइसिस है, climate crisis is only one of the immediate challenges of the time where South Asia has failed to build a platform. इन्होंने कोई वो नहीं बनाया। In fact, India and Pakistan, the chief opponents of an integrated South Asia, continue to point to past disputes. ये अपने पास्ट डिस्प्यूट्स को लेके बैठे हुए हैं, सार्क को, ट्रेड को इन्होंने ब्लॉक कर दिया, कनेक्टिविटी को ब्लॉक कर दिया। लेकिन आप ये कब तक करोगे? ये आप नहीं कर सकते, क्योंकि अब जो इश्यूज हैं जैसे क्लाइमेट चेंज हो गया, पाकिस्तान में फ्लड्स आए उस वजह से, यूक्रेन वॉर है जिस वजह से एनर्जी, ग्रेन, फर्टिलाइजर्स, इन सब के ऊपर इश्यूज चले हुए हैं, इकोनॉमिक रिसेशन चला हुआ है, कोविड के वेरिएंट्स हैं, तो अब और उसके बाद तालिबान ने टेक ओवर कर लिया अफगानिस्तान को। अब ये इतने सारी चीज़ें हो रही हैं South Asia में कि जहाँ पे आपको एज अ एक रीजन के तौर पे काम करना चाहिए, जो कि एक बहुत बड़ा आप में एक मिसिंग चीज़ है। South Asia में अगर हम देखें तो it has missed the chance to point itself as an energy cartel commanding a better price for the region. ठीक है, तो इससे इनका नुकसान ही हो रहा है। पाकिस्तान ने, अब हम देखते हैं कि रीजनल क्या क्या इश्यूज हैं। Pakistan has refused talks with India to its own detriment. Pakistan कह रहा है हमें बात नहीं करना, ठीक है। और अब इससे क्या हुआ कि पाकिस्तान जो है एक South Asia एनर्जी ग्रिड जो एक, एक south proposed energy grid grid है, और दूसरा एक रीजनल कनेक्टिविटी का जो प्रोग्राम है B B I N, that is Bhutan, Bangladesh, India, Nepal, ठीक है, इससे पीछे रह गया है। उसकी अपनी ही है कि मैं नहीं, मुझे नहीं किसी से बात करनी, ठीक है। उसके बाद ये जो हम फ्रेजेस देते हैं वसुधैव कुटुंब, कुटुंबकम और डिप्लोमेसी एंड डायलॉग, ये कह रहे हैं कि यही एक ओनली वे है इन सबको सबको साथ लेके चलना एज पर दिस फ्रेजेस। लेकिन यही एक तरीका है कि हम इन सारे क्राइसिस को सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन ये कोई प्रॉपरली फॉलो नहीं किया जा रहा, क्योंकि हम देखते हैं कि सार्क समिट जो हैं वो इंडिया पाकिस्तान दोनों ने ही होल्ड पे करे हुए हैं, कोई भी इस पे मैटर नहीं हो रहा। और हमने कल ही डिस्कस किया था कि इंडिया ने ग्लोबल साउथ को लेकर एक जो है समिट भी ऑर्गेनाइज किया है जिसमें पाकिस्तान वाज नॉट इनवाइटेड। तो उसमें अब समझ नहीं आ रहा कि इंडिया जो है वो कैसे करेगा, क्योंकि इन्होंने अपने जो नेबर्स हैं उनको भी इनवाइट नहीं किया, तो रीजनल कॉपरेशन की अपॉर्चुनिटी सारी की सारी इन्होंने मिस कर दी, मेडिसिन में भी, कोविड के टाइम पे भी, ठीक है। अब अगर हम टेररिज्म की बात करें, जो इंडिया और पाकिस्तान है दोनों ही टेररिज्म की बात करते हैं अलग अलग ऑर्गन्स में, जैसे एससीओ का ऑर्गन है रैट्स, रीजनल एंटी टेररिस्ट, वहाँ पे भी ये बात करते हैं, ठीक है। फिर UN United Nation Security Council में भी होता है, और पाकिस्तान जो है वो ग्रे लिस्ट में है, लेकिन ये दोनों मिलके कोई भी एक जॉइंट सोल्यूशन जो है इसका नहीं ला पाए।
पाकिस्तान और India. India will not hold talks with Pakistan due to its supports of terrorists, but now has a dialogue open with UN designated terrorists themselves. Taliban leaders की ये कह रहे हैं कि आपने पाकिस्तान को तो मना कर दिया कि हम आपसे बात नहीं करेंगे क्योंकि आप टेररिस्ट को सपोर्ट करते हो, लेकिन अगर हम देखें तो इंडिया जो है अफगानिस्तान से बात करता है, अफगानिस्तान से इनके कंटिन्यूस रिलेशंस हैं, जबकि अफगानिस्तान में भी तालिबान लीडर्स हैं। तो ये अब कंफ्यूजन है कि ऐसा क्यों, ठीक है। Comfort in regionalization, it is clear to see that underpinnings of globalization. अब ये हम बहुत दिन से ये डिस्कस करते हैं अलग अलग एडिटोरियल्स में कि जो ग्लोबलाइजेशन है वो ईरा अब दोबारा से रीजनलाइजेशन की तरफ जा रहा है, दोबारा से जो रीजनलाइजेशन है उसको प्रमोट किया जा रहा है। यूएस ने ये स्टार्ट किया और सारी कंट्रीज जो हैं अपने अपने रीजनलिज्म को सपोर्ट करने में लगी हुई हैं। तो रीजनल जो ट्रेड है अभी it makes half of makes up to more than half of the global trading, और रीजनलिज्म जो है, रीजनलाइजेशन जो है वो दोबारा से क्लोजर वो हो रहा है, टर्म्स एमर्ज हो रहा है। तो इस टाइम पे साउथ एशियन रीजन को भी इस चीज़ के ऊपर ध्यान जो है देना चाहिए। South Asia defined by Himalayas and Hindu Kush to the north and Indian Ocean to the south and is an exception, the outlier of the most logical principle. कि सिर्फ और अगर हम देखें कि इतने सारे रीजनल ग्रुप्स हैं, यूएसएमसीए, मर्कोसुर है, सदर्न कॉमन मार्केट है, इकोनॉमिक यूनियन है, ठीक है, अफ्रीकन रीजन्स ने भी, आरसीईपी ने भी, ईस्ट एशियन नेशंस ने भी बना लिया, बस एक साउथ एशियन रीजन ही है जो कि ऐसे यूनाइटेड नहीं है। Okay, it is necessary future to dealing the South Asian cooperation for summit itself and allow other parts की हमें हेल्थ, एनर्जी, विमेन एजेंडा इन सब के ऊपर बात करनी होगी। और अब हमें एक बहुत ज़्यादा सीरियस जो है ग्रुप की ज़रूरत है, ठीक है, जिसमें ये सारे जो पुराने पास्ट इश्यूज हैं उनसे ऊपर उठ के हम एक साउथ एशियन ग्रुप जो है बना सकें, ठीक है। तो ये South Asia का मैप है, तो यही इस एडिटोरियल में बताया गया है। नेक्स्ट जो एडिटोरियल है it is about the new free foodgrain scheme as an illusion doublespeak. अब होता क्या है कि एक इंडिया में एक स्कीम चल रही है, बेसिकली हमारा एक्ट है that is national food security act. तो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंडर, ठीक है, दो तरह के बेनिफिशरीज को आइडेंटिफाई किया जाता है। इसमें से जो बीपीएल कैटेगरी के बेनिफिशरीज हैं उनको गवर्नमेंट जो है एक कुछ फिक्स प्राइस पे, जैसे थ्री रुपीज़ पर के जी राइस हो गया, टू रुपीज़ पर के जी वीट हो गया, इस रेट पे एक महीने में ट्वेंटी फाइव के जी ग्रेन्स देता है। ओके, तो ये एक स्टोरी है कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंडर बीपीएल फैमिलीज को कुछ ऐसे सब्सिडाइज रेट पे तीन दो रुपये के रेट पे ट्वेंटी फाइव के जीज ग्रेन हर महीने दिया जा रहा है। उसके बाद आता है कोविड, ठीक है, तो कोविड में, ठीक है, सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम थी वो इन फैमिलीज को ही थी। तो गवर्नमेंट लाती है एक स्कीम प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के अंडर गवर्नमेंट कहती है कि हम आपको ट्वेंटी फाइव के जीज एक्स्ट्रा देंगे। 25 केजीज तो पहले ही इस स्कीम के अंडर मिल रहा है, अब हम आपको 25 केजीज और ग्रेन देंगे जो कि बिल्कुल ही फ्री होंगे। ओके, फ्री foodgrains मिलेंगे। तो अब जो बेनिफिशरीज हैं उनको कितना foodgrain मिल रहा है, 50 केजी। ओके, तो 50 केजी मिल रहा है। तो ये स्कीम कुछ टाइम के लिए ही शुरू की गई थी, गरीब कल्याण अन्न योजना, कि कोविड के टाइम पे ही, बाद में हम इसको बंद कर देंगे, लेकिन Government ने फिर भी इसको 28 मंथ्स तक एक्सटेंड किया और ये स्कीम चली। लेकिन अब फाइनली Government ने स्कीम को बंद कर दिया है। उन्होंने कहा है कि अब ये प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना बंद हो जाएगी। उसका उन्होंने एक और थोड़े से पुरानी स्कीम में चेंज करे हैं। उन्होंने बोला है कि जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंदर जो बीपीएल फैमिलीज को 25 केजी राशन मिलता है, ये तो खत्म हो गया, ठीक है, ये तो अब मिलेगा नहीं, तो बचा सिर्फ 25 केजी। ये 25 केजी जो उनको तीन दो रुपये देके लेना पड़ रहा था, उस 25 केजी पे को हम फ्री देंगे। ओके, तो ये आपको बिल्कुल ही फ्री मिलेगा। ओके, तो एक तो ये तो ये ठीक है, ये स्कीम अनाउंस हुई, लेकिन इस एडिटोरियल में ये कहा गया है कि इससे पहले तो आप 50 किलो जो राशन है, ठीक है, उसमें से 25 किलो तो आप फ्री दे रहे थे, 25 किलो 3 रुपए के हिसाब से भी अगर हम निकालें तो 75 रुपीज़ में बीपीएल फैमिलीज को जो है 50 किलो राशन मिल रहा था, ठीक है, पचास किलो, पचास किलो 50 केजीज जो है foodgrains मिल रहे थे। अब जो आपकी, अब आपने ये स्कीम बंद कर दी और उसकी जगह पे आपने ये कह दिया लोगों को कि हम आपको जो पहले भी आपको 3 रुपए भी ये 75 भी पे करने पड़ रहे हैं, आपको ये भी नहीं पे करने पड़ेंगे। लेकिन इसमें कैच ये है कि सिर्फ और सिर्फ ये 25 केजीज ही मिलेगा फ्री। तो पहले आपको अगर आपको और लेना है तो वो आपको मार्केट प्राइस पे लेना पड़ेगा। क्लियर? तो ये स्कीम बंद करके इसकी जगह पे इसमें चेंजेस करना, ये कह रहे हैं कि ये कोई एक तरह से इल्यूजन है, क्योंकि इसमें पच्चीस, अ, अ, पचास किलो मिल रहा था 75 में, इसमें सिर्फ 25 किलो फ्री मिलेगा, बाकी का 25 किलो आपको अगर आपको चाहिए तो आपको मार्केट प्राइस पे लेना पड़ेगा। ओके, तो यही कहा गया है। The cabinet has announced under the new avatar of Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana, 810 million national food security beneficiaries will receive 5 kilos of free foodgrains every month. But 5 kilos of free foodgrain, ठीक है, एक इंडिविजुअल को, तो 5 फैमिली, तो हम ये मानते हैं कि एक फैमिली में 5 पर्सन हैं, तो 25 केजी पर फैमिली हो गया, ठीक है, average. But this quantum was already कि ये तो जो पहले ही मिल रहा है 25 किलो फ्री तो पहले से ही मिल रहा था, तो आपने इसमें तो कोई चेंज किया नहीं। The only difference is that in January 2023, a family of 5 can collect 25 kg for free. ठीक है, this is a reduction of half of the 50 kg of rice, जिसमें 25 किलो पहले इसमें मिल रहा था और 25 किलो उसमें। तो अब इनको जो पह-, पहले 50 किलो प-, 75 रुपए में मिल जाता था, अब फैमिली हैव टू बाय 25 किलो फ्री मिल जाएगा। अगर इनको एक्स्ट्रा 25 केजी चाहिए तो इनको मार्केट रेट से लेना पड़ेगा।
तो ये इन्होंने कहा है कि ये गरीब कल्याण अन्न योजना को नहीं आप कह सकते कि हमने उसको रिवैम्प किया है, क्योंकि इसका कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि ये तो पहले से ही आप 25 किलो उनको दे ही रहे थे, ठीक है। तो इसको कोई ये समझ नहीं आ रहा कि ये एक इल्यूजन है। तो ये कहा जाता है कि ये जो, अ, किया गया है इसको बार बार एक्सटेंड किया गया है, इसको हम हमेशा के लिए तो ऑब्वियसली नहीं कर सकते थे, लेकिन इसको अब तक भी एक्सटेंड किया गया सिर्फ और सिर्फ इलेक्शंस के लिए, ठीक है। तो ये कहा जा रहा है कि सिर्फ और सिर्फ इलेक्शंस के लिए ये फ्री का जो सिस्टम है ये किया गया, और यूपी में भी इसी वजह से जो है रूलिंग पार्टी जीती है कि उन्होंने ये किया। और ये कह रहे हैं कि अब आपने इसको तो फ्री कर दिया, कुछ दिन पहले प्राइम मिनिस्टर ने ही ऑपोजिशन पार्टीज को फ्री के कल्चर को, फ्रीबीज को रेवड़ी कल्चर कहा था कि ये गलत है, तो आपने भी तो यही किया, तो ये इसमें इनको कहा गया है। अब कह रहे हैं कि जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का जो मेन, अ, जो डिज़ाइन है उसी में फ्लॉ है, क्योंकि अगर हम ये बीपीएल और बीपीएल फैमिलीज का कॉन्सेप्ट देखें तो अभी 2011 बाद के बाद से सेंसस ही नहीं हुआ। तो ये कह रहे हैं कि अगर हम एस्टिमेट्स के अकॉर्डिंग चले तो 40% इंडिया का पॉपुलेशन है जो इन दोनों स्कीम से बाहर है, जो कि डिजर्व करता है इसमें आने के लिए बीपीएल फैमिलीज में, ठीक है। कुछ states हैं जैसे तमिलनाडु, उड़ीसा, राजस्थान, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल, उन्होंने अपना जो पीडीएस सिस्टम और ये नेशनल फूड सिक्योरिटी वाला एक्ट है इसको यूनिवर्सलाइज कर दिया कि सबको मिलेगा, ठीक है। ये जो सबको एनएफएसए के अंडर सबको यूनिवर्सल कर दिया, तो उस वजह से, ठीक है, ये जो उस, अ, वहाँ की जो states हैं वो बेटर परफॉर्म कर रही हैं as compare to rest of the India. Supreme court ने भी कहा कि आप अपना नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट का कवरेज बढ़ाओ, ठीक है, कि अगर हम प्रोजेक्शन के अकॉर्डिंग जाएं तो 100 मिलियन बेनिफिशरीज ऐसे हैं स्पेसिफिकली चिल्ड्रन, ठीक है, जो स्पेसिफिकली चिल्ड्रन जो इस लास्ट डेकेड में बॉर्न हुए जो मिसिंग है राशन लिस्ट में, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट इसके लिए कुछ कर नहीं रही। यूपी में सिर्फ किया गया क्योंकि यूपी में ये कह रहे हैं कि इलेक्शंस थे और उनको उससे विक्ट्री भी मिली। दूसरा ये इशू कह रहे हैं कि मनरेगा का इशू हमने कुछ दिन पहले भी देखा कि वहाँ पे अटेंडेंस उन्होंने ऑनलाइन कंपलसरी कर दी, उसको लेके states ने इशू उठाए। और ये कह रहे हैं कि ए, ये तो चलो, ये तो चलो है ही है foodgrains का इशू। और दूसरा इनकी ये जो स्कीम है, अ, जो एक तरह से लास्ट रिजॉर्ट स्कीम है एम्प्लॉयमेंट के लिए, ठीक है, कि उसके लिए भी जिसमें 100 डेज गारंटी, वर्क गारंटी की जाती है, उसमें भी government time to time budget cut ला रही है, पेमेंट्स डिले हो रहे हैं और टेक्नोलॉजिकल हर्डल्स हैं, तो ये भी, अ, कोई एक अच्छी स्कीम जो है ये नहीं चल रही, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि एक तरह से ये illusion है, the illusion of new, uh, free foodgrain scheme will be in reality cause the exchequer and pinch family budgets in the new year. तो ये कह रहे हैं कि ये कोई बात ही नहीं है, ये सिर्फ इलेक्शंस के लिए किया गया है। Next is a case for reassigning, uh, reassigning GST to the states. Okay, तो इसमें हम GST का हमें पता है कि GST आया, ठीक है, हमारे इनडायरेक्ट, uh, टैक्सेस को सब में क्लब करके एक GST कॉमन टैक्स लाया गया। तो उसके लिए एक GST काउंसिल बनाई गई। GST council is a joint forum of centre and state. It will function from under the chairmanship इसकी जो यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर हैं और जो इसमें मिनिस्टर्स हैं वो स्टेट और यूनियन गवर्नमेंट यूटीज दोनों से होंगे। Council will act as a benchmark and will guide the states and union on issues like tax rates, exemption, इन सब के ऊपर। लेकिन जो प्रॉब्लम है वो इस चीज़ में है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसका वेटेज वन थर्ड है और स्टेट गवर्नमेंट का वेटेज टू थर्ड है। तो एक तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट को बहुत हाई वेटेज है, तो अल्टीमेटली इनको वीटो मिलता है, तो कोई भी डिसीजन को ये चेंज कर सकते हैं अपने according. Okay, union government is endowed with more tax powers than the states. ठीक है, ये कहा गया है कि कॉन्स्टिट्यूशन में यूनियन गवर्नमेंट को ज़्यादा टैक्स पावर्स दिए गए हैं, जबकि states के पास एक्सपेंडिचर ज़्यादा है as compare to government. Okay, this give rise to vertical fiscal imbalance between union and and state governments. Vertical fiscal imbalance क्या होता है? Vertical fiscal imbalance is between the ability to raise revenues and obligation. Fiscal imbalance होता है कि आपका एक्सपेंडिचर ज़्यादा हो रहा है और इनकम आपको कम है, रेवेन्यूज आप टैक्स आपको आ नहीं रहे। अब वर्टिकल मतलब difference between centre and the state, ठीक है, federal and provincial governments, difference between centre and the state, जो उनके बीच का मिसमैच है रेवेन्यू एंड एक्सपेंडिचर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज का, उसको हम बोलते हैं vertical fiscal imbalance. Horizontal fiscal imbalance जो अलग अलग states का आपस में है, ठीक है, जैसे पंजाब हरियाणा यूपी इनका अगर हम कंपेयर करें then it is horizontal, अगर स्टेट और सेंटर का कंपेयर करें then it is vertical fiscal imbalance. Okay, तो ये यही कह रहे हैं कि states के पास एक्सपेंडिचर ज़्यादा है, यूनियन रेवेन्यू गवर्नमेंट के पास टैक्स पावर्स ज़्यादा है, तो इस वजह से वर्टिकल फिस्कल इम्बैलेंस जो है वो यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच में है। तो इसका जो काम है इसको बैलेंस करने का फाइनेंस कमीशन को दिया जाता है, लेकिन वो भी अच्छे से काम नहीं कर रहा as per this editorial. Okay, you अब GST का स्ट्रक्चर देखते हैं। तो यूनियन एंड स्टेट गवर्नमेंट जो GST है वो दोनों के बीच में 50-50% डिवाइड होता है, सीजीएसटी एंड एसजीएसटी। आप अगर 18% GST है तो 9% सेंट्रल गवर्नमेंट को जाएगा, 9% स्टेट गवर्नमेंट को जाएगा। उसके बिना एक आईजीएसटी होता है, ठीक है, दैट इज इंटीग्रेटेड। अगर दो states इन्वॉल्व हैं तो जैसे दो पंजाब हरियाणा है तो आईजीएसटी लगेगा और इसमें भी दोनों को 50-50% जो है मिलेगा। Okay, GST is an harmonized tax on commodities across the countries. Individual states, लेकिन इंडिविजुअल स्टेट अगर अपने लेवल पे इसमें कुछ चेंज करना चाहे तो नहीं कर सकता, सेंटर का बहुत बड़ा जो है पावर है इसमें। कंसेप्चुअली यूनियन गवर्नमेंट को, यूनियन गवर्नमेंट भी अकेला नहीं कर सकता अगर देखा जाए, अगर स्टेट अकेली नहीं कर सकती यूनियन गवर्नमेंट भी नहीं कर सकता, लेकिन जॉइंट डिसीजन में जो अगर कोई ऐसा डिसीजन सेंटर जो है उससे एग्री नहीं करता तो सेंटर एक तरह से पीछे हट गया, तो ये मेजोरिटी पास नहीं होगी। ओके, बट यूनियन काउंसिल को एक तरह से इस तरह से यूनियन गवर्नमेंट को एक वीटो मिल गई है क्योंकि इनके पास वन थर्ड पावर है।
ओके, मेजरिंग इम्बैलेंसेस, अब ये जो, अ, एक इसका इन्होंने एक जो V F I that is vertical fiscal imbalance है, इसको हम मेजर कर सकते हैं। इसका रेशियो निकलता है स्टेट के रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर से। क्लियर है ये तो फिस्कल इम्बैलेंस कितना है, रेवेन्यू बटा एक्सपेंडिचर करके हम इसका इम्बैलेंस निकाल लेंगे। अगर उसके बाद क्या करते हैं हम, one minus vertical fiscal imbalance, तो पूरे कंट्री का, तो अगर पूरे कंट्री का वर्टिकल फिस्कल इम्बैलेंस सपोज करो पॉइंट सिक्सटी आता है, तो इसको हम वन से माइनस करेंगे तो वन से माइनस करके आएगा आंसर पॉइंट फोर्टी। तो इसका मतलब है कि फोर्टी परसेंट जो states हैं वो अपने, उनके पास इतना रेवेन्यू जनरेट हो रहा है कि वो अपना एक्सपेंडिचर मेंटेन कर सकती हैं। ओके, तो इसको ध्यान से समझो कि वन से अगर हम इसको माइनस करते तो जो बचा है that is point, तो फोर्टी परसेंट इंडिया के states ऐसे हैं जो अपना आपको मैनेज कर पा रहे हैं, उनका जो इम्बैलेंस, उनके पास डेफिशिट नहीं है, जितना उनको रेवेन्यू जनरेट हो रहा है टैक्सेस से, मतलब उस, उस हिसाब से उनका एक्सपेंडिचर बैलेंस हो जाता है। लेकिन अगर बाकी के जो सिक्सटी परसेंट states हैं, इनके, इनका जो एक्सपेंडिचर है वो ज़्यादा है, रेवेन्यू कम है, तो ये किसके ऊपर डिपेंड होंगे पैसों के लिए? ऑब्वियसली सेंट्रल Government. ओके, तो ये कह रहे हैं कि इसको हमें ज़ीरो करना है, ठीक है, इसको हमें ज़ीरो करना है सो that सारे के सारे जो states हैं वो अपना जो है बैलेंस कर सकें, वो अपना उनके पास सेम हो कि जो हंड्रेड परसेंट states हैं इंडिया के वो अपना एक तरीके से सेल्फ डिपेंडेंट हो, जितना उनका एक्सपेंडिचर है उतना ही उनका रेवेन्यू जनरेट हो। Okay, if we look at the data from all the states over the periods of the last three financial commission, VFI ratio show an increasing trend. ठीक है, तो VFI जो था it was zero point five three zero, तो अगर हम इसको वन से माइनस करेंगे point five three, it will be forty seven, तो पॉइंट फोर सेवन, तो फोर्टी सेवन परसेंट states ऐसी हैं that own expenditure was financed by their own revenue. ठीक है, उनका जितना खर्चा उनका उतना उनका ही रेवेन्यू था, तो कोई इशू उनके लिए नहीं था, लेकिन फिफ्टी थ्री परसेंट states के लिए ये इशू था। ओके, और ये जो तीन साल का हमने निकाला लास्ट थ्री फाइनेंस कमीशन two thousand five six से ट्वेंटी ट्वेंटी वन के बीच का ये एवरेज है। इस टाइम में टू थाउजेंड फाइव सिक्स और ट्वेंटी वन के बीच में कुछ चेंजेस हुए, जैसे फर्स्ट जो है divisible taxes of union government expanded, union government के टैक्सेस जो है वो एक्सपैंड हो गए। उससे क्या हुआ कि यूनियन गवर्नमेंट का रेवेन्यू बेस एनलार्ज हो गया और जो कि उनको states के साथ भी शेयर करना था। सेकंड जो है F R B M act आया, ठीक है, F R B M act ने F R B B M act आया, ठीक है, जिसने फिस्कल डेफिसिट के टारगेट सेट कर दिए कि सेंटर का थ्री परसेंट होना चाहिए, states का टू पॉइंट फाइव परसेंट होना चाहिए, लेकिन ये कुछ भी अचीव अभी तक नहीं हुआ। तो इन्होंने फिस्कल डेफिसिट के टारगेट सेट कर दिए। थर्ड, यूनियन प्लानिंग कमीशन ने प्लान ग्रांट्स खत्म कर दिए, ठीक है, जो कि सेंटर देता था states को, प्लान ग्रांट्स वो खत्म कर दिए। फोर्थ, GST इंट्रोड्यूस हुआ। These changes have considerably altered the state revenue structure. अब ये एफ आर बी एम ये ये सब बातों की वजह से states के रेवेन्यू स्ट्रक्चर में चेंजेस आए। States have little revenue autonomy and are more dependent on union government now. ठीक है, अब GST वाला मुद्दा आ गया तो अब ये यूनियन गवर्नमेंट के ऊपर ही डिपेंडेंट है। प्लान ग्रांट्स भी विड्रॉ हो गई, तो अब ये जो states हैं ये अब, अब if we consider the withdrawal of union government's plan grants and loans to the states and their effects on capital budget, combined budget, VFI जो रेशियो है वो 0.59 हो जाएगा। अगर हम कहें कि प्लान ग्रांट्स भी स्टेट सेंटर ने निकाल ली, तो जो पहले VFI 53 था कि दैट मीन्स 47% states दी थी वो वेल बैलेंस थी, अब सिर्फ 40% states ही बचेंगी, क्योंकि अब अगर सेंटर का सपोर्ट ना हो तो, ठीक है, तो सेंटर के सपोर्ट के बिना सिर्फ 40% states ही ऐसी बचेंगी, ग्रांट्स भी निकाल दें हम, जो कि सेल्फ डिपेंडेंट हैं। Only 40% of states of the states own expenditure is financed by their own revenue. Okay, उसके बाद हम आगे चलते हैं reassigning of tax powers. We propose a solution. तो इन्होंने कुछ सोल्यूशन दिया है इसके लिए कि कैसा करना चाहिए, कि क्या हम करें। वी प्रपोज द, तो इन्होंने बोला है कि सबसे पहले तो सेंट्रल जो GST और जो एक्साइज ड्यूटी है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर वो states को दे दो, ठीक है। तो अब एंड द एंटायर GST और इसके ऊपर जो भी अगर हम इसको कल को GST के अंडर लेके आते हैं वो भी आप स्टेट को दे दो। We should bring all the commodities including petroleum products under GST. सबसे पहले इनको GST में आओ। Union government should continue to, union government जो है वो इंटीग्रेटेड दो states के बीच का GST कलेक्ट करे और दोनों के बीच में डिवाइड कर दे, ये ठीक है। GST shall continue as a tax determined by GST council, ठीक है, GST काउंसिल का काम होना चाहिए, लेकिन जो यूनियन गवर्नमेंट को इनडायरेक्ट वीटो पावर मिली हुई है वो रिमूव कर दो, ओके। और GST काउंसिल जो है वो एक states की बॉडी होनी चाहिए और यूनियन गवर्नमेंट का काम होना चाहिए दोनों के बीच में कंसेंसस मेंटेन करना, ठीक है जी। जो भी कमोडिटी कमोडिटीज के ऊपर टैक्स लगते हैं वो सारे के सारे स्टेट के अंडर कर देने चाहिए ताकि states को ज़्यादा रेवेन्यू सोर्स जनरेट हो सके। Assignment of excise duty on petroleum product to the states will hasten the process of integrating taxes, ठीक है। एक्साइज ड्यूटी states को दे दो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की और वो सारे का सारा जो है इसके अंडर कर दो, ठीक है। लेकिन हमें पता है ऐसा कुछ नहीं होगा। इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या होगा कि states के खुद के रेवेन्यू बढ़ जाएंगे, सेंटर के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहेंगे ये, तो उनकी अकाउंटेबिलिटी भी हो जाएगी, ठीक है। और जो VFI है वो ज़ीरो आ जाएगा, तो states जो है खुद ही ये सब बैलेंस कर पाएंगी, ठीक है। Once the GST assign to the states, VFI will come to zero, okay. उसके बाद हम देखते हैं the unequal tax base with unequal expenditure requirement between the states and centres cause horizontal fiscal imbalance among the states, है ना। तो जैसे पंजाब, हरियाणा, यूपी, बिहार, इनके बीच का जो इम्बैलेंस है that is horizontal. Therefore the union government should effect equalization transfers to address the issue of horizontal fiscal inequality. की जो ये इनके बीच में इनइक्वालिटी है विद इन द states, ये तो यूनियन गवर्नमेंट को खत्म करनी पड़ेगी, ओके। तो इससे कह रहे हैं कि अगर ऐसा हुआ तो रेवेन्यू सरप्लस होगा, तो ये बराबर करने में काम जो है आएगा। अगर इस सोल्यूशन को, ये जो सोल्यूशंस इन्होंने दिए हैं, पेट्रोलियम को GST के अंडर कर दो, कमोडिटीज़ को स्टेट के अंडर कर दो, तो अगर ये सोल्यूशंस ये कह रहे हैं कि अगर आप इम्प्लीमेंट करोगे तो ये जो फिस्कल इम्बैलेंसेज हैं ये ख़त्म हो जाएंगे।
क्लियर? तो इम्पॉर्टेंट है ये, प्रीलिम से भी थोड़ा सा इम्पॉर्टेंट है, मेन से भी इम्पॉर्टेंट है, आप इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है, अपने क्वेश्चंस में। क्लियर? ओके, तो आज के लिए इतना ही। अब हम कल मिलेंगे, ठीक है, हमारे हिंदू न्यूज़ एनालिसिस और एडिटोरियल के साथ।